हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर फाइन ऑर्गेनिक के बारे में। इस कंपनी के आज क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं एंड कंपनी बहुत ही अच्छी तरीके से अपने रिजल्ट प्रेजेंट कर रही है। तो कहाँ पर कंपनी ने इम्प्रूवमेंट कर कर दिखाई एंड इसके अंदर के यहाँ पर हमें जो बेनिफिट्स है वो किस तरीके से कंटिन्यू आगे मिल सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और आपको बता दूं, किसी भी कंपनी के रिजल्ट जो आते हैं ना वो काफ़ी कुछ बताते हैं। एक तो तीन महीने का परफॉर्मेंस बताते हैं एंड आने वाली सिचुएशन कंपनी की कैसे रहेगी उसका भी ये बेस होते हैं। इसलिए काफ़ी लोग रिजल्ट को इसलिए तो इम्पोर्टेंट देते हैं, बड़े-बड़े एनालिसिस इसको कवर क्यों करते हैं तो इसके पीछे बड़े बेनिफिट्स अवेलेबल होते हैं। तो देखिए यहाँ पर फाइन ऑर्गेनिक के क्वार्टर टू के रिजल्ट यहाँ पर हम देख लेते हैं। इस कंपनी ने जो रिजल्ट प्रेजेंट किए है ये पहले हम जो देख रहे हैं वो स्टैंडअलोन के हैं, सभी फिगर्स इन लैक्स में है। और दोस्तों यहाँ पर जो चौंकाने वाली बात है तो फाइन ऑर्गेनिक ने बहुत अच्छे से अपना यहाँ पर इम्प्रूवमेंट प्रेजेंट किया है। पिछले साल ये कंपनी 4996 यहाँ पर जो कमाई करी थी लैक्स में, वो बढ़कर कितनी हो गई देखिए 16,399 लैक्स हो चुकी है। मीन्स देखिए 5000 लाख से 16,400 लाख हो गया। मीन्स ये कंपनी कितनी तेज़ी से आप समझ सकते हैं कि प्रॉफिट जनरेट कर रही है। ये प्रॉफिट की बातें आप यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं कि इसके अंदर वैल्यू कितनी है और इसके प्रोडक्ट की डिमांड कैसी है वर्ल्ड लेवल पर और इंडियन लेवल पर भी। एंड ये जून महीने में 2022 को कंपनी 15,727 जो यहाँ पर कमा रही थी नेट प्रॉफिट लैक्स में, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं बढ़कर 16,399 लैक्स हो चुका है। यानी कि यहाँ पर फाइन ऑर्गेनिक के रिजल्ट के अंदर एक तो ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस पर स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। ये हो गए इसके रिजल्ट। अभी यहाँ पर देखिए board of director has approval final dividend वगैरह, ये यहाँ पर चीज़ें पिछले बार की है, इस बार की नहीं है। क्या होता है बाय मिस्टेकली रिजल्ट तो पढ़ लेते हैं निवेशक और साथ ही यहाँ पर दिखाई देता है उनको कि डिविडेंड, तो डिविडेंड अभी यहाँ पर ये महीने का नहीं है ना, यहाँ पर अभी सितंबर के बारे में कोई है, सितंबर के बारे में डिविडेंड के बारे में कोई भी पॉइंट होता ना तो यहाँ पर हमें हेडलाइन में ही दिखाई दे देता कि कंपनी ने ऐसा ऐसा डिविडेंड अनाउंस किया बोलकर। अभी ये तो हमने स्टैंडअलोन रिजल्ट देखे, मैं आपको कंसोलिडेटेड रिजल्ट भी दिखाता हूँ। तो कंसोलिडेटेड रिजल्ट के अंदर भी यहाँ पर आप देखकर समझ सकते हैं net profit for the period देख लेते हैं।
तो बिल्कुल सेम सिचुएशन है और इसमें तो थोड़ा आगे ही कंपनी बढ़ गई है। देखिए पिछले साल कंपनी कमा रही थी कंसोलिडेटेड रिजल्ट में यहाँ पर नेट प्रॉफिट 4,987 लैक्स का, वो बढ़कर 20,262 लैक्स हो गया है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों कितने बड़ी तेज़ी कंपनी ने कंसोलिडेटेड रिजल्ट में दिखाई है। और उसी तरीके से ये जो जून महीने में क्वार्टर वन में जो कंपनी 15,979 करोड़ रुपए लैक्स सॉरी कमा रही थी, वो यहाँ पर बढ़कर 20,262 लैक्स हो चुका है। तो इसके रिजल्ट बहुत सुपर आ चुके हैं। और इसका अर्निंग पर शेयर देखिए, जो यहाँ पर 16 का था, 16 का अर्निंग पर शेयर बढ़कर 66 का हो गया। यानी कि आप देख रहे हैं कितना बड़ा बदलाव इस कंपनी ने कर कर दिखाया। एंड क्वार्टरली बेस पर देखिए 66 का जो हो गया है वो पहले कितना था, मीन्स यहाँ पर क्वार्टर वन में कितना था, 52 था। तो आप यहाँ पर फाइन ऑर्गेनिक के रिजल्ट समझ चुके होंगे, मुझे ऐसा लगता है। आपके पास शेयर है तो बहुत बढ़िया बात है, आप इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। आने वाले समय में कंपनी कभी भी बोनस स्प्लिट आपको दे सकती है, आप इसके लिए भी रेडी रहना। Thank you.